नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं Mukesh Jani, मेरी चैनल पे आप सभी भाई बहनों का हार्दिक स्वागत करता हूं। सभी के लिए शुभकामना, शुभेच्छा, भगवान भोलेनाथ सभी की मनोकामना पूरी करें। कर्ज, दोस्तों कर्ज एक ऐसा दलदल है कि एक बार इंसान उस दलदल में फंस जाता है तो जीवन भर वो कर्ज से बाहर नहीं निकल सकता है। कर्ज चुकाने के लिए उन्हें कर्ज करना पड़ता है। तो कर्ज क्यों होता है, कौन से ग्रह की वजह से इंसान के जीवन में कर्ज हो जाता है और कर्ज से हमें बाहर कौन निकालता है, कौन सा ग्रह हमें कर्ज से बाहर निकल सकता है। दोस्तों आज ऐसी ही कुछ जानकारी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जिनकी भी जन्म पत्री में शनि ग्रह ठीक नहीं है, शनि का अशुभ प्रभाव है, वो इंसान के ऊपर कर्ज हमेशा बना ही रहता है। कर्ज करना उनकी मजबूरी हो जाती है, ना चाहने पर भी उन्हें कर्ज करना पड़ता है। कर्ज से बाहर कौन निकालेगा? सेनापति जी, मंगल, मंगल देव हमें कर्ज से बाहर निकल सकता है। दोस्तों कुछ खास चीज़ों का कुछ खास जगह पे कुछ खास दिन पे दान करते हैं तो उनसे जुड़े जो ग्रह है वो ग्रह की कृपा दृष्टि, शुभ दृष्टि, शुभ प्रभाव हमारे जीवन पे बनने चालू हो जाते हैं। दोस्तों तो आज के उपाय में हम शनि देव को शांत करेंगे, मंगल देव को, सेनापति जी को प्रसन्न करेंगे। वीडियो देखने के बाद लाइक करें ना करें आपकी मर्जी, चैनल को सब्सक्राइब करें ना करें आपकी मर्जी, मगर एक छोटी रिक्वेस्ट करता हूँ, नम्र निवेदन करता हूँ, अर्ज करता हूँ, एक मिनट आधी मिनट जितनी देर आपको वीडियो देखना है उतनी देर मेरी चैनल पर रहे, मगर भगवान श्री राम का नाम लिखे बिना आप वीडियो छोड़ के नहीं जाएंगे, चैनल छोड़ के नहीं जाएंगे। कमेंट बॉक्स में जय श्री राम आप अवश्य लिखेंगे। बस दोस्तों ये छोटी रिक्वेस्ट मैं हर दिन मेरे सभी व्यूअर को करता हूँ, पूरे परिवार को ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप जय श्री राम लिखें कमेंट बॉक्स में।
दोस्तों, ये उपाय करेंगे आप आठ मंगलवार, लगातार आठ मंगलवार तक आपको ये उपाय करना है। शनिदेव को शांत करेंगे, मंगल देव की कृपा दृष्टि पाएंगे, प्रसन्न करेंगे। शहद, मध, शहद जो मधुमक्खी इकट्ठा करती है वो वाला शहद मंगल है। आठ मंगलवार तक लगातार <clears throat> सॉरी एक शहद की छोटी बोतल ले। दोस्तों, गारंटी वाला शहद चाहिए, अच्छी कंपनी का गारंटी वाला शहद चाहिए। आपके घर में शहद रहता है तो बहुत अच्छी बात है, दो तीन चम्मच शहद आप ले जा सकते। छोटी वाली शहद की बोतल नहीं तो ले बाजार में से। सौ ग्राम काले तिल ले, सौ ग्राम गुड़ और एक किलो गेहूं। शहद की छोटी बोतल, सौ ग्राम काले तिल, सौ ग्राम गुड़ और सौ ग्राम गेहूं। हर मंगलवार के दिन सुबह में स्नान करके आप शिव मंदिर चले जाइए। अगल बगल में कहीं भी शिव मंदिर है आप जाए। दोपहर बारह बजे पहले आप ये उपाय कर लेंगे। शिव मंदिर में जाके ये सभी चीज़ का आप दान कर दे। शिव मंदिर में अंदर ये सभी चीज़ें रख दे। बैठ जाए पाँच मिनट के लिए। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय की माला करें। भगवान शिव को कर्ज मुक्ति के लिए प्रार्थना करें। हे ऋण मुक्तेश्वर, हे महादेव, जो मेरे पर कर्ज बन गया है, मैं आपकी शरण में आया हूँ, आप ही मुझे कर्ज से मुक्त करवाएंगे। अगर शिव मंदिर के ग्राउंड में पीपल का पेड़ है तो बहुत अच्छी बात है। बाहर निकल के आप शिव मंदिर में या तो अगल बगल में कहीं भी पीपल का पेड़ है तो पाँच मिनट पीपल के पेड़ के पास छांव में खड़े रहे। पाँच मिनट पीपल के पेड़ को स्पर्श करें। पाँच मिनट खड़े रहे, पीपल के पेड़ को दोनों हथेली का स्पर्श करें। श्री हरि श्री हरि श्री हरि श्री हरि की माला करें।
शनिदेव शांत होंगे, मंगलदेव प्रसन्न होंगे। माता लक्ष्मी की विशेष कृपा के लिए आप पीपल के पेड़ के छांव में खड़े रहेंगे। श्री हरि पीपल के जड़ के पास पीपल को हथेली को स्पर्श करके श्री हरि की माला करें, घर वापस आ जाए। हर मंगलवार ये छोटे दो काम करें, आठ मंगलवार तक लगातार करें। एक बात का ख्याल रहे, प्रयोग पवित्र है, सात्विक है। घर में अशुद्धि है तो ना करें, दारू नॉनवेज से दूर रहे। बीच में कोई मंगलवार छूट जाता है, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई नुकसान आपको होने वाला नहीं है। ज़रूरत एक ही बात की है, श्रद्धा, विश्वास और आस्था। बस दोस्तों, वीडियो के अंत तक आप सभी मेरे साथ बने रहे। धन्यवाद। वंदे मातरम।